SriLanka ने Pakistan को हरा के Asia Cup के final के लिए qualify कर लिया है। एक सिंपल लाइन में अगर बताऊं कि ये क्यों हुआ है तो उसका जवाब सिर्फ ये है कि गंदी बॉलिंग की है Pakistan ने, गंदी कप्तानी की है बाबर आजम ने, गंदी कप्तानी की है, गंदी बॉलिंग की है। शाहीन शाह अफरीदी या तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बॉलिंग करते हैं या तो गंदी तरीन बॉलिंग करते हैं, दरमियान का कोई रास्ता नहीं है। शादाब किस चक्कर में वाइस कैप्टन है, क्यों वाइस कैप्टन है, मजबूरी बन गई है उसको खिलाना। उसामा मीर हंड्रेड में परफॉर्म करके आया हुआ है, मतलब बॉल भी बड़ा अच्छा जगह उसका पड़ रहा है, लेकिन नहीं, शादाब थोड़ी बैटिंग कर लेता है तो शादाब को ही हमने खिलाना है। शादाब प्लेइंग इलेवन में क्यों है? अपनी थोड़ी सी बैटिंग की वजह से या अपनी लेग स्पिन की वजह से? अपनी लेग स्पिन की वजह से। तो जो लेग स्पिनर है वो लेग स्पिन तो ठीक करे, जो कप्तान है वो कप्तानी तो ठीक करे। वसीम जूनियर को पहले ओवर में तेरह रन पड़ गए हैं। मैं आपको बड़ी देसी सी लाइन बताता हूं, अगर किसी बॉलर को पहले ओवर में ही बैटर्स ने फुल अटैक किया है और उसको तेरह रन पड़ गए हैं ना, तो दुनिया का कोई भी समझदार कप्तान उस बॉलर को दूसरा कंसेक्यूटिव ओवर देगा, उसको हटाएगा नहीं, क्योंकि श्रीलंकन बैटर्स ने पहले ओवर में उस बॉलर को अटैक किया है और तेरह रन लगाए हैं, जिसका मतलब यह है कि चांसेस are super high कि वो दोबारा अगले ओवर में उसको अटैक करेंगे और चांस निकलेगा आउट होने का। शादाब की बॉल स्पिन हो रही थी, नवाज की बॉल स्पिन हो रही थी, आपने फिर भी स्लिप नहीं ली। कमेंटेटर पागल है, वसीम अकरम को क्रिकेट का नहीं पता, आटा पाटू को क्रिकेट का नहीं पता, संजय मंजरेकर पागल है, इनको क्रिकेट का नहीं पता, बाबर आजम को क्रिकेट का पता और बाबर आजम के फैंस को क्रिकेट का पता है। कमेंटेटर पागल हो गए क्या कह के बाबर स्लिप ले ला, लेकिन बाबर आजम स्लिप नहीं लेते, भूल जाते हैं, कैलकुलेशन नहीं कर पाते। अच्छा, स्लिप स्लिप लेके क्या होता है? अगर स्लिप का एज नहीं भी निकलना ना तो बैटर के माइंड में डाउट आ जाता है, वो ड्राइव मारते हुए जरा सा डबल माइंड हो जाता है कि पीछे स्लिप खड़ी हुई है। जब श्रीलंकन बैटर्स के बल्ले सेट हो, शाहीन शाह अफरीदी ने पहले चार ओवर में, चार ओवर में उसको छह की इकॉनमी पड़ी, उसको कुट पड़ी, लेकिन उसके बाद आपने देखा कि श्रीलंकन बैटर सेट हैं, मेंडिस ने फिफ्टी कर दी, शाहीन शाह अफरीदी जब वापस आए, वापस आके भी उन्होंने कुछ नहीं उखाड़ा। I am sorry I am using this word, कुछ नहीं किया शाहीन ने वापस आके भी जो उनसे एक्सपेक्टेशंस थी, लेकिन फिर भी उनको लेट लाया गया।
जब उनके बल्ले सेट हो गए हैं। यही India के मैच में भी मैं पिट रहा था कि आप तब आते हैं मैच में, आप तब कुछ करने की कोशिश करते हैं जब दूसरे बैटर सेट हो जाते हैं। Pakistan ने India के खिलाफ क्या किया था? केएल राहुल ने मतलब सौ मार दिया, उसके बाद हम देख रहे हैं कि यार इसको अब कैसे आउट करना है। जब केएल राहुल क्रीज पे आया है तो हमने ना स्लिप ली, हमारी फील्डिंग खुली की खुली रह गई, हमने कोई चेंज नहीं किया। यानी जब पानी सर से गुजर जाता है तो हमें याद आ जाता है कि यार अब हम कुछ कर लें। स्कोर Pakistan ने ठीक किया था, 252 इस विकेट पे ठीक टोटल था यार, लेकिन बॉलिंग Pakistan ने गंदी की है। आप क्रेडिट दें कुशाल परेरा को, रन्स तो उसने इतने नहीं किए, लेकिन भाई वो प्लान करके आए थे, बॉल वन से लेके आखिर तक SriLanka एक सेकंड के लिए बैक फुट पे नहीं गया। परेरा ने शुरू में जो एक बुनियाद रखी कि भाई इनके प्रीमियम बॉलर को अटैक करना है, शाहीन शाह अफरीदी को, ठीक है, जो वो बुनियाद रख के गया शुरू में, सबने उसको नीचे से फॉलो किया। मतलब I am sure अगर इस मैच में SriLanka के नौ भी आउट हो जाते तो सबने उसी इंटेंट के साथ खेलना था, क्योंकि प्लान नजर आ रहा था कि जाके हमने you know match खत्म करना है, हमने कोई प्रेशर नहीं लेना कि उनकी टीम में बाबर आजम है, उनकी टीम में शाहीन शाह अफरीदी है। खैर बाबर आजम की कप्तानी का क्या प्रेशर, टीमें इजी होती हैं कि बड़े मैच में बाबर आजम कोलैप्स करते हैं। बाबर आजम के फैंस को लगना कि ये वीडियो अगेन बाबर आजम के अगेंस्ट है, और भाई बड़े मैच में बाबर कोलैप्स कर रहा है एज ए कैप्टन। मैं कितनी दफा आपको बता चुका हूं कि बायलैटरल जीतना बहुत आसान है। आप में I, I should not use these words, मैं थोड़ा पोलाइट होने की कोशिश करता हूं क्योंकि मैं पिट गया हूं ये कहते हुए, थोड़ा पोलाइट होने की कोशिश करता हूं। मैं बड़े दिनों से बता रहा हूं, बड़े महीनों से बता रहा हूं, दो ढाई साल से बता रहा हूं कि बड़े मैचेस में आपकी कप्तानी का पता लगता है, बड़े मैच में पता लगता है कि आपके टैक्टिक्स क्या हैं। बाबर आजम टैक्टिक्स में फेल होते हैं, कैलकुलेशन में फेल होते हैं, किसको कितना ओवर कराना है, आखिर में किसको बचाना है, he can not calculate at least for now. Unfortunately मैं ये सब कुछ बोल रहा हूं, इसका मतलब ये नहीं है कि बाबर आजम को कप्तानी से हटा दो। आपको याद होगा, आप में से बड़े लोग हैं जो बाद में आके ज्वाइन करते हैं, जो शुरू से मेरी वीडियोस देख रहे हैं, आपको पता है कि मैं कभी भी बाबर आजम की कप्तानी का फैन नहीं रहा और मैंने हमेशा लॉजिक के साथ बात की है। लेकिन जब वर्ल्ड इवेंट पास आ जाते हैं ना, तो हम सनसनी फैलाने वालों में से नहीं है। वर्ल्ड इवेंट से पहले आप कभी भी कप्तान को नहीं हटाते। वर्ल्ड टी, अगर Pakistan ने बाबर आजम को रिप्लेस करना था एज ए कैप्टन तो वो वर्ल्ड टी ट्वेंटी के बाद कर देना चाहिए था। अगर नहीं किया तो अब ओडीआई वर्ल्ड कप बिल्कुल सर पे आया हुआ था, तो सवाल ही पैदा नहीं होता था उनको रिप्लेस करना।
हाँ, एक ये भी एक छोटा सा, आज फखर जमान ना मजबूरी के तहत खेल रहे हैं, क्योंकि इमाम बड़े मैचेस से पहले या तो इंजर्ड हो जाते हैं या उनको कोई दर्द निकल आती है। कोई बड़ा टूर हो ना न्यूजीलैंड वगैरह का या मुश्किल कंडीशन आए, बड़ा मैच है, तो इमाम साइड पे हो जाते हैं, इंजर्ड हो जाते हैं, ठीक है। फखर जमान आज टीम में नहीं था। फखर जमान आपका ट्रंप कार्ड है वर्ल्ड कप में। फखर जमान ऐसा बंदा है, ठीक है वो फॉर्म में नहीं है, फखर जमान जैसे प्लेयर को एक इनिंग्स चाहिए होती है। मतलब फखर क्या है, एक अनऑर्थोडॉक्स बैटर है, मतलब कोई उसकी टेक्निक नहीं है, कोई कुछ नहीं है, लेकिन ऐसा बैटर जिस टीम में हो, टीमें डरती हैं। मतलब आप इस जैसे बैटर के अगेंस्ट कुछ ज्यादा चीजें प्लान नहीं कर सकते। जब एक दफा वो मारना शुरू करते हैं तो वो डिफरेंट डायरेक्शन में वो मारते हैं यार। तो इन जैसे बैटर्स को एक आधा मैच चाहिए होता है और आपने उनको वो पूरा कॉन्फिडेंस देना होता है। जो Pakistan ने ड्रॉप करके उसका कॉन्फिडेंस थोड़ा सा शेक किया होगा, लेकिन चलो वो खेल गए, वो एक अलग बात है। लेकिन माइंडसेट आपको बताना चाह रहा हूं कि कप्तान को बैक करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक प्लेयर को, और गलत प्लेयर को Pakistan बाबर आजम अनफॉर्चुनेटली बैक करते रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हसन अली, हसन अली को इतनी कुट पड़ना शुरू हो गई थी, इतनी कुट पड़ना शुरू हो गई थी, लेकिन Pakistan उनको लगातार खिलाता गया। तो कभी-कभी आपको you know आप गलत प्लेयर को भी बैक करते हैं। खैर एनीवेज, अब India और SriLanka का फाइनल है एंड SriLanka को आप बहुत ज्यादा क्रेडिट दें यार। हर मैच में Pakistan ने ठेका नहीं लिया हुआ कि Pakistan ने हर मैच जीतना है। SriLanka ने बॉल वन से आपको बताया कि भाई हम यहां पे चेज करने आए हैं। उनकी क्राउड में डांस चल रहे हैं, SriLanka वाले वो बैंड बाजे बैकग्राउंड में चल रहे हैं, मतलब फ्लो ही उनके साथ थी। ऐसा लग रहा था कि they are here to win, they are here to dominate. वो नहीं आज छोड़ेंगे, उन्होंने आज जीतना ही जीतना है। और किसी मोमेंट पे ऐसा नहीं लगा कि Pakistan इस मैच में है। जब दूसरी टीम के बैटर बहुत ज्यादा सेटल हो ना, चौके छक्के लगा रहे हो, जो डिफेंसिव कप्तान होते हैं वो फील्डिंग खोल लेते हैं, लेकिन जो एमएस जैसे कैप्टन होते हैं ना, महेंद्र सिंह धोनी जैसे, मैंने उनकी कप्तानी में ये चीज देखी है, बहुत दफा नोट की है मैंने आईपीएल में भी और इंटरनेशनल में भी, कि जैसे ही दूसरी टीम you know run करना शुरू करती है, उनके बैटर्स तेज खेलना शुरू करते हैं, तो एमएस धोनी फील्डिंग पास ले आते थे, स्लिप लगा लेते थे, मिड ऑन को अंदर, मतलब लॉन्ग ऑफ लॉन्ग ऑन खत्म करके मिड ऑन मिड ऑफ ले आते थे। बैटर्स के माइंड में डाउट पैदा करते थे कि ये दोबारा हिट मारने की कोशिश करे, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीजें करते थे। और अब बाबर नया कैप्टन नहीं है कि कोई उठ के कह दे कि यार वो सीख लेगा। आपके हाथ से बड़े इवेंट जाते जा रहे हैं, जाते जा रहे हैं, जाते जा रहे हैं, और आप कुछ नहीं कर पा रहे बड़े इवेंट्स को बचाने के लिए।
अब Pakistan ने वर्ल्ड कप में जाना है, आपके दो वार्म अप मैच हैं और इस टाइम आप कंफ्यूज हैं क्योंकि इस मैच से पहले जो आपने चेंजेस किए थे, ठीक है शाहीन शाह अफरीदी और अपना नसीम शाह और हारिस राउफ तो चलो इंजरी की वजह से बाहर हो गए ना, बाकी आपके चेंजेस कुछ ज्यादा सेंस नहीं बना रहे थे कि हारिस, अब्दुल्ला शफीक, मतलब बड़ी कंफ्यूज लगी Pakistan टीम। और अगेन मैं आपको बड़ा इंपॉर्टेंटली ये बात बताना चाहता हूं कि ये Pakistan की ये जो एकदम आपने डिप देखी है ना, ये एक गलत डिसीजन की वजह से हुआ है, जो आपने India के खिलाफ टॉस पे गलत फैसला किया, वो फटे विकेट पे आपने India को बैटिंग करा दी और वहां से आपकी पूरी परफॉर्मेंस का ग्राफ नीचे गया। एक गलत डिसीजन क्रिकेट में कभी-कभी जो आपने पीछे किया होता है वो आपको बहुत आगे तक लेके जाता है, बहुत नीचे तक आपको लेके जाता है। अब वार्म अप मैच है Pakistan के वर्ल्ड कप में, अभी तक Pakistan ने क्या प्लानिंग करनी है, किसको ओपन करवानी है, Pakistan को खुद नहीं पता। मेरा मशवरा यह है कि सिंपल अपनी वही प्लानिंग रखें जिस प्लानिंग से आपको ओडीआई में कामयाबी मिल रही थी। और कप्तानी बहुत इंप्रूवमेंट की जरूरत है। आपके फखर इमाम आपके ओपनर हो गए, वन डाउन बाबर हो गया, चौथे नंबर पे रिजवान आ गया, फिर इफ्ती शदाब जिसको भी आपने खिलाना है। अपनी टीम का कॉम्बिनेशन सेम रखें क्योंकि आपकी ओडीआई की बड़ी सेटल टीम है। एक आधा जो आप India से गंदा मैच आ रहे हैं वो गंदी कप्तानी की वजह से आ रहे हैं, गंदे टॉस की वजह से आ रहे हैं, गंदी प्लेइंग इलेवन की वजह से नहीं आ रहे। एक अपनी गंदी कप्तानी की वजह से, गंदे डिसीजंस की वजह से पूरी प्लेइंग इलेवन की तैश नैश फेर के हमने रख दी। अब्दुल्ला आ गया, हारिस आ गया, ए कर लो वो कर लो। फाइनल Pakistan India का Asia Cup की हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ और अनफॉर्चुनेटली इस दफा भी नहीं।